नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज राय और स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं clarithromycin tablet के बारे में, जो कि मार्केट में claribid नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है और claribid नाम से या और भी बहुत सारे ब्रांड में ये बेची जाती है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इसी के बारे में कि ये tablet होती क्या है, कैसे काम करती है, इसकी डोज क्या लेनी चाहिए, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं, इसकी और कौन कौन सी ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है और इसके साइड इफेक्ट के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और बात करते हैं clarithromycin tablets के बारे में। दोस्तों, ये एक प्रकार की एंटीबायोटिक होती है जो कि Docters के द्वारा यूज की जाती है एंड ये एक प्रकार की macrolide antibiotic है। macrolide antibiotic एक एंटीबायोटिक की क्लास होती है एंड जिसमें एरिथ्रोमाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन ये सारी एंटीबायोटिक्स आती हैं, उसी में clarithromycin भी आती है। एंड इसके काम करने के अगर तरीके की बात करें, इसके मोड ऑफ एक्शन की बात करें, तो ये बैक्टीरिया के अंदर सारे essential proteins जो बैक्टीरिया के अंदर सिंथेसाइज होते हैं, जो बैक्टीरिया के वाइटल फंक्शन के लिए जिम्मेदार होते हैं, उनको बनने से रोक देता है और इस तरह से ये बैक्टीरियोस्टैटिक के रूप में काम करता है एंड बैक्टीरियाज को पनपने नहीं देता है। एंड इस तरह से इसका यूज़ हम लोग कई बार एज अ एंटीबायोटिक कर लेते हैं। दोस्तों, अगर इसके हम लोग ब्रांड्स की बात करें तो मार्केट में इसकी बहुत सारी ब्रांड है, जैसे ये claribid 500 के नाम से आता है, Clarinova के नाम से आता है एंड Crixan के नाम से, Synclar के नाम से एंड Maclar के नाम से। इसके अलावा भी इसकी बहुत सारी ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है। ये 250 mg और 500 mg में आता है। तो आप कोई भी medicine ले सकते हैं या जेनरिक अगर आपको मिलती है तो अवेलेबल है तो आप जेनरिक भी ले सकते हैं। अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो ये कहाँ पे यूज़ होता है, तो दोस्तों ये एक प्रकार का macrolide antibiotic है और इस वजह से ये अनेक प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन में यूज़ होता है। जैसे इसका यूज़ अक्सर टॉन्सिलाइटिस एंड साइनस के इन्फेक्शन में, ईयर नोज थ्रोट के इन्फेक्शन में, स्किन के बैक्टीरियल इन्फेक्शन में एंड सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन में एंड कॉमनली जो इसका यूज हम लोग करते हैं वो रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन में करते हैं, जैसे लंग्स के इन्फेक्शन में, जैसे न्यूमोनिया में इसका यूज किया जाता है। अगर निमोनिया की एक कंडीशन होती है जिसमें एक्चुअली आपके सीने में बिल्कुल कफ जम जाता है, कह सकते हो पानी भर जाता है एंड ये निमोनिया की कंडीशन होती है जो कि बैक्टीरियाज की वजह से अगर हुआ है तो वहाँ पर clarithromycin का यूज किया जाता है एंड एजिथ्रोमाइसिन हम लोग भी यूज करते हैं, लेकिन इसका भी यूज कर सकते हैं। एंड रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के साथ में से कई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ में भी इसका यूज किया जाता है, जैसे गोनोरिया, सिफेलिस। तो इसके अलावा देखो होता क्या है कि डॉक्टर के एक्सपीरियंस पर डिपेंड करता है कि वो आपको ये medicine या कोई भी medicine किस बीमारी में देती है, क्योंकि एक ही बीमारी के लिए कई medicine होती हैं, ऐसा नहीं है कि एक ही एंटीबायोटिक है। इस क्लास में बहुत सारे एंटीबायोटिक्स हैं, कुछ ज़्यादा यूज़ होती हैं, तो डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको दवा दे सकता है। और जैसा कि इसका यूज़ हम लोगों ने देख लिया कि ज़्यादातर हम लोग रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन में करते हैं।
नेक्स्ट अगर इसकी बात करें स्पेशल प्रिकॉशंस की तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। तो पहली चीज़ तो आपको अगर macrolide antibiotics से एलर्जी है तो आप इसको यूज़ ना करें। जैसे कभी आपको एजिथ्रोमाइसिन या इन सबसे एलर्जी हुई है तो आप इसको यूज़ ना करें, या डॉक्टर को ज़रूर बताएं कि ऐसा हुआ है आपके साथ। एंड uh, आप जो है ब्रेस्ट फीडिंग मदर में एंड प्रेगनेंसी में ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड हो सकती है, कभी भी अपने मन से ना लें, बिना डॉक्टर की सलाह से ना लें। प्रेगनेंसी के अंदर उसे दी जाती है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है तो इसको दिया जाता है। दोस्तों अगर हम लोग बात करें इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट की कि इसके कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं पेशेंट्स के अंदर, तो ज़्यादातर कुछ कंडीशन में एब्डोमिनल पेन देखने को मिलता है, डायरिया की शिकायत हो सकती है और डायरिया की शिकायत अक्सर देखने को मिल सकती है आपको clarithromycin लेते समय। एंड नोजिया वोमिटिंग हो सकती है, जो कि अब देखो ये सारे साइड इफेक्ट होते हैं, एक दो दवा खाने से नहीं होते, लंबे समय तक अगर आप लेते हैं तो हो सकता है। जैसे इसमें अगला है हेडेक, सर में दर्द हो सकता है, टेस्ट चेंजेस आ सकते हैं, यानी कि आपको स्वाद ना आने की या स्वाद में गड़बड़ी की समस्या आ सकती है। आ, हो सकता है आपको मेटालिक टेस्ट आए या कोई अलग सा टेस्ट आए इस दवा को लेने से। एंड इंडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है, यानी अपच की शिकायत हो सकती है, भूख नहीं लगती है। एंड स्किन पोरेसिस देखने को मिल सकते हैं। तो ये सारे जो होते हैं साइड इफेक्ट होते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे साइड इफेक्ट clarithromycin को लेने से हो सकते हैं। अगर आपको अनयूजुअल कुछ भी लगता है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें, अपने डॉक्टर से संपर्क करें जिसने आपको ये दवा प्रेस्क्राइब की है। दोस्तों कभी भी कोई भी medicine अपने मन से ना लें, क्योंकि ये सारी medicine प्रेस्क्रिप्शन पे दी जाती हैं और कभी भी अपने मन से medicine ना लें, नहीं तो आपको ऐसे कोई साइड इफेक्ट होगा तो आप उसका इलाज भी नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें clarithromycin tablets की डोज के बारे में कि कॉमनली इसकी डोज कैसे दी जाती है, तो ये ढाई सौ एम जी और पाँच सौ एम जी में भी दी जाती है, लेकिन अक्सर देखा गया कि एडल्ट में इसको हम लोग पाँच सौ एम जी ही यूज़ करते हैं। एंड पाँच सौ एम जी की medicine दी जाती है सुबह और शाम में, ढाई सौ एम जी की भी दी जा सकती है। रोग के सीवियरिटी पे डिपेंड करता है कि कितनी आपको दी जाती है, तो इसे मॉर्निंग एंड इवनिंग दिया जाता है। एंड इसको जो है खाना खाने के, जैसे अगर पेट खाली है तो, तो नहीं लेना है, ठीक है, लेकिन इसको खाना खाने के दो घंटे बाद दिया जाता है। एक्चुअली वन आवर बिफोर का मतलब ये होता है कि खाना खाने के एक घंटे पहले लेने की बात ये हो रही है कि अगर आप शाम को ले रहे हैं तब की बात है, पर आपको एम्प्टी स्टमक बिल्कुल भी नहीं लेना है ये medicine, नहीं तो इरिटेशन काज कर सकती है। तो खाना के साथ में इसको नहीं देते हैं, खाना खाने के थोड़े टाइम के बाद देते हैं या करीब एक दो घंटे बाद इसको लिया जाता है, ये इसकी डोज होती है। तो दोस्तों ये थी डोज clarithromycin की। एंड वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अच्छा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। बस इतना ही देखते हैं वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करिएगा।